बच्चों, मैं आपके हदिया बग्या बात कर रहे हूँ उपचारिक पत्र नगर निगाम के स्वास्त अधिगारी को अपने मोहले की सफाई के लिए पत्र लिहे मोहला सुधार सम्मिती, रगुवीर नहर, बी बलाक, नई दिल्ली दिना आजका दल लीजे बच्चों, साथ अक्टूबर दो हजाब, इक्कीस दल लीजे सेवामे यॉवामे, रगुवीर नगर निगाम, परिष्चमी शेत्र राजोगरी गाडन नई दिल्ली, विश्य मोहले की सफाई के सम्मंध में पत्र मानियवर, इस पत्र के माधिहं से, हम प्रगुवीर नहर, बी बलाक के निवासी आपका धान इस शेत्र में व्याफ़प्त गंदगी की और आकरशित करना चाते हैं हमारी कॉलनी में स्थान स्थान पर गूडे के धेर पड़े हुए हैं, जिनकी कारण चारों और तुर्गंद आती रहती हैं गूडे के डेरों से मक्खी तता मचरों का बढ़ जाना स्वाविगित सुभाविग हैं गंदगी के कारण इस शेत्र के निवासीयों का रहना दूभर हो गया है वर्ष शेत्र आरम होने पर भी इस शेत्र में हैजा तता मेलेरिया जैसे बीमारियों के फेलने की पूरी संभावना है इस शेत्र में निवगुत अधिगारियों से हमने अनेक बार लिखित प्रधान की परन्तु उन्होंने इस और ध्यान नहीं दिया सफाई कर्मचारी तो हमारी बात सुनते ही नहीं आपस नम्र निवेदन है कि ततकाल इस समसिया की और ध्यान दे और संभुतित अधिकारियों को उच्छित निधंश निधर्शन देखकर इस समसिया का समाधान करवाए सध्यनवाद स्ववयदिये रहुवन्श शर्मा बच्चों सुनो इस पत्र में आप आधिगारी को लिखते हैं क्या लिखते हैं सफाई के सम्मंद आपके एरिया में जो कालिनी जैसा है उसमें उस ब्लॉप के आसपास गुड़ा होता है कच्छे का गुड़ा डेर सारा उस पर क्या होता है दाल के रहे तो मखी आएगा मचर आएगा उस अब बैठेंगे और हमारे पास आके बढ़ जांगे ड्यू टुड़ा मलेरिया सब कुछ आ जाएगा डिंगू स्प्रेट होता है इसलिए आप सफाई करके देने के लिए रेक्वेसेशन लाड़न अधिकारी को देते हैं इसक देशन नोट में लिखिए वज्जों धन्यावाद